नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम।
मानसून सत्र आज से शुरू हो गया। लोकसभा में प्रश्नकाल के दौरान शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान N E E T में हुई गड़बड़ी पर बोल रहे थे। इस दौरान विपक्ष ने हंगामा किया और उनके इस्तीफे की मांग की। शिक्षा मंत्री बोले, मामला सुप्रीम कोर्ट में है और कोर्ट का जो भी निर्देश होगा हम उसे मानेंगे। कोर्ट ने सभी छात्रों के सीटी और सेंटर वाइज रिजल्ट जारी करने को कहा था, जो पब्लिक डोमेन में है। राहुल गांधी ने कहा, देश को दिख रहा है कि परीक्षा सिस्टम में बहुत सी कमी है। शिक्षा मंत्री ने सबकी कमी गिना दी, लेकिन अपनी नहीं गिनाई। हमारा एग्जाम सिस्टम बकवास है। इस पर शिक्षा मंत्री ने कहा, सिर्फ चिल्लाने से झूठ सच नहीं हो जाता। विपक्ष के नेता का यह कहना कि देश की परीक्षा प्रणाली बकवास है, बेहद निंदनीय है। संसद का मानसून सत्र बारह अगस्त तक चलेगा। सत्र के बाईस दिनों में उन्नीस बैठकें होंगी। आज केंद्र सरकार ने इकोनॉमिक सर्वे पेश किया। कल तेईस जुलाई को आम बजट आएगा। इसके बाद छह नए बिल पेश किए जाएंगे। जम्मू कश्मीर का बजट भी इसी सत्र में पेश होगा।
इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।